नमस्ते दोस्तों, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं आप लोगों को। मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्द से जल्द हमें भी आज़ादी मिल जाए इस कोरोना के प्रॉब्लम से। और मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद था ये जर्सी जो सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिलाती है एक क्रिकेटर के लाइफ में, उस तरीके से आज का है कि जिस तरीके से Dhoni ने retirement अनाउंस की है विदाउट बोलते ना कि वो लास्ट मैच खेलते हुए farewell अनाउंस करके मैच खेलना और फिर retirement लेना, वो एक अलग ही प्राउड और अलग ही चीज़ होती है जहाँ पे कि आपको भी लगता है कि यस आपने पूरा लाइफ cricket का जो है वो कंप्लीट कर लिया। बट इस तरीके से retirement लेना मुझे बहुत ही बहुत ज़्यादा हद तक मतलब तकलीफ़ हुई इस चीज़ को सुन के, क्योंकि इससे पहले भी मैंने देखा था कि जब राहुल द्रविड़ थे, जो हमारे देश के जो बड़े से बड़े क्रिकेटर हैं, वो एकदम साइलेंटली क्विट कर जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता है कि वो क्या चल रहा है उनके दिमाग में, क्या जहन में उनके चल रहा है और क्या सोचते होंगे वो। जब आप एज ए क्रिकेटर जब आप सोचते हो कि आप अगर कोई मैच हार जाते हो तो आप जब उसको रात को सोने से पहले अगर एनालाइज करते हो तो आपको पता चलती कि ये मेरी फॉल्ट थी, ये ऐसा। तो आज के लिए Dhoni के लिए कैसा, कैसी ये रात होगी वो तो वो ही जानते होंगे। बट मेरे हिसाब से मेरे को यही कहना था कि Dhoni आपने ये थोड़ा गलत कर दिया। हमें एक मौका तो चाहिए था हमें वो आपको सैल्यूट करने का, खड़े होके मैदान में farewell देने का। और यहाँ तक कि मेरी खुद की एक विश थी कि इन इंडिया में अगर जहाँ पे भी Dhoni का लास्ट मैच हो इंटरनेशनल, मैं वो मैच ज़रूर अटेंड करूँ। मैंने बहुत सारे प्लान्स भी किए थे, बट कहीं ना कहीं अब वो ऐसे लग रहे कि वो शायद इस ज़िंदगी में तो अब नहीं हो पाएंगे। और काफ़ी इमोशनल भी हो चुका हूँ इस चीज़ से लेके। बट मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि जिस तरीके से राहुल द्रविड़ ने retirement ले ली, उनके टाइम भी किसी कोई BCCI ने कोई भी farewell या फिर ऐसा कुछ अनाउंस ये नहीं किया, अनाउंस किया था कि जिनसे कि उन्हें और उनके जो क्रिकेटिंग करियर है उनको हम एक बार अप्रिशिएट कर सके, उनको प्रेस कर सके कि आपने हमारे देश के लिए इतना कंट्रीब्यूट किया। और इसी तरीके से Mahendra Singh Dhoni ने भी जो आज retirement ली, मैं चाहता हूँ कि BCCI और cricket काउंसिल ऑफ इंडिया जो भी है उन्हें आगे आके इस तरीके से जो हमारी ये legend है इनको एक farewell देना, उनको अप्रिशिएट करना बहुत ज़रूरी है, बनता है। और इसी के साथ मैं जिस तरीके से देखें कि Dhoni के तुरंत बाद retirement का अनाउंसमेंट आया suresh raina से, तो कहीं ना कहीं इनकी दोस्ती, इनका एक दूसरे के लिए जो बोलते हैं ना कि अटैचमेंट होता है वो दिखाई देता है कि कितना सैडनेस सा फैल गया है इंडियन cricket हिस्ट्री में। और इसी तरीके से अगर मैं Dhoni के बारे में कुछ बोलूँ तो मतलब जब Dhoni ने स्टार्ट किया था करियर, मेरे वो बिल्कुल फेवरेट नहीं थे। मैं खुद दिनेश कार्तिक के फेवर में था, मेरे वो फेवरेट थे। बट जब उन्होंने धीरे धीरे अपनी जर्नी स्टार्ट की, वो लॉन्ग हेयर से लेके आज वाइट जो उनकी दाढ़ी के बाल हो गए हैं, आज जब उन्होंने वो retirement लिया है तो वो फर्स्ट डे से लेकर और आज के ये retirement जो एकदम साइलेंटली उन्होंने क्विट कर दिया है, ये बहुत ही बहुत मतलब पेनफुल है। जिस तरीके से उनको करियर उन्होंने ग्राफ बनाया, जिस तरीके से इंडियन cricket में उन्होंने चेंजेस लाया और आज का एक यूथ जनरेशन अगर cricket को और अपने करियर को देखता है तो कहीं ना कहीं उसके जहन में सचिन तेंदुलकर के बाद Mahendra Singh Dhoni तो नाम ज़रूर होगा। तो सैड था बहुत मेरे लिए और कहीं ना कहीं शायद पॉलिटिक्स की अगर बात ना करूँ तो शायद वो एक मौका हो सकता था कि शायद Dhoni कोई लास्ट इंटरनेशनल मैच खेलते हुए retirement अनाउंस करते, बट ठीक है, कोई नहीं। बट uh, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मैंने आज से पहले किसी अपने वीडियो में ऐसा नहीं कहा है कि लोग कमेंट करो, कमेंट करके बताओ कि क्या है, बट इस वीडियो में मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं पूरे इस, इस अगर इस टाइम तक अगर आप आ चुके हो तो आप ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइए कि हम ऐसा कुछ कर सके या ऐसा हम कुछ वीडियोस ला सके, बता सके कि जहाँ पे कि ये एक मैसेज जाए BCCI के पास कि हमें एक इतना बड़ा जो कंट्रीब्यूशन Mahendra Singh Dhoni ने इंडियन cricket के लिए किया है, उनके लिए एक farewell तो ज़रूर बनता है कि हम उनको बड़े एक प्लेटफॉर्म पे, बड़े एक स्टेज पर अप्रिशिएट कर सके। इससे भी पहले अगर आप देखे होंगे, जैसे मेरे इससे पहले भी राहुल द्रविड़ फेवरेट थे, तो उन्होंने भी अपने international cricket में हमारे लिए, हमारे कंट्रीज़ के लिए जो किया है, प्लस अब जो नेशनल cricket के लिए वो कर रहे हैं, उस तरीके से उन्होंने भी ऐसे ही साइलेंटली क्विट किया था, उन्हें भी एक farewell नहीं मिला था। तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए, हमारे BCCI के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हम अपने जो क्रिकेटर है, जो अपकमिंग क्रिकेटर है, उनके भी फ्यूचर को और उनके भी अगर फेथ को अब हमें रखना है तो कहीं ना कहीं हमें ये चीज़ें करनी पड़ेगी कि जहाँ से उनको ये ना लगे कि जब हमने शुरू किया था तब तो सब अच्छा था, बट धीरे धीरे जब टाइम आ जाता है, एक मूवमेंट आ जाता है कि जब आप थोड़ा retirement की तरफ बढ़ते हो तो आप पे से फोकस हट जाता है, BCCI वो एक फेवर नहीं कर पाती उस तरीके से। तो ये एक चीज़ है। और सबसे बेस्ट चीज़ मुझे ये लगी कि जो बोलते हैं ना दोस्ती, जो एक दोस्ती की मिसाल होती है, जो suresh raina और Mahendra Singh Dhoni ने करियर तो एक साथ में नहीं उन्होंने स्टार्ट किया था, आगे पीछे हुए थे, बट आज जो उन्होंने दोनों ने डिसीजन लिया है बैक टू बैक, जैसे Mahendra Singh Dhoni के तुरंत बाद suresh raina का retirement का जो अनाउंसमेंट आया, उसके बाद कहीं ना कहीं ज़रूर ये दिखाता है कि उनका जो एक अटैचमेंट था cricket को लेकर, उनकी जो एक फीलिंग्स थी cricket को लेकर, वो कहीं ना कहीं थोड़ी आज सैड हुई होगी। आज मेरे हिसाब से क्रिकेटिंग फ़ैन के लिए Mahendra Singh Dhoni और suresh raina के फैंस के लिए प्लस उनके खुद के लिए आज की रात बहुत ही बड़ी रात होगी। और दूसरी चीज़ है कि जिस तरीके से आज पंद्रह अगस्त है, इंडिपेंडेंस डे के लिए हम सेलिब्रेट करते हैं, उस तरीके से मुझे तो लाइफ में कभी ये दिन नहीं भूल पाऊँगा मैं, क्योंकि मुझे चाहिए था, मैं चाहता था, मैंने अपने काफ़ी दोस्तों से भी शेयर किया था ये इन स्टोरी की, मतलब जब भी Dhoni का लास्ट international cricket होगा मैं पक्का है कि उसमें मैदान में जाऊंगा उनको अप्रिशिएट करने के लिए, उस मैदान में मैं खड़े रह के वो मूवमेंट को मैं फ़ील करूँगा। बट कहीं ना कहीं ये चीज़ मेरे लिए अब ऐसा लग रहा है कि वो रह गई है। मैं चाहता हूँ कि फिर भी एक होप है, कोशिश ज़रूर रहेगी मेरी लाइफ में कि कभी ना कभी मैं ज़िंदगी में एक बार ऐसे मुकाम पे पहुंचूँ कि जहाँ पे मैं Mahendra Singh Dhoni से एक बार मिल सकूँ और उनको अपने तहे दिल से थैंक यू सो मच कह सकूँ जो उन्होंने cricket के लिए किया है। प्लस जो एक मोटिवेशनल फैक्टर्स होता है, जो एक यूथ क्रिकेटर है अगर वो प्रॉमिसिंग क्रिकेटर बनता है या फिर अगर वो अपना करियर देखता है क्रिकेटिंग फील्ड में, तो वो sachintendulkar को पहले आइडियल मानते हैं। फिर अगर उसके बाद अगर कोई पर्सन उनके लाइफ में मैटर करता होगा तो ऑब्वियसली आप Mahendra Singh Dhoni होंगे, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से दिखाया है कि एक छोटे से स्टेट से आने के बाद उन्होंने आज जिस तरीके से कैप्टन कूल और आईसीआईसी की जो भी आईसीसी की जो भी ट्रॉफीज़ वगैरह है, उन्होंने जो अचीव किया है अपने इस छोटे से करियर में, वो बहुत ही बहुत ही मतलब बोलते हैं ना कि बहुत सारे कैप्टन हुए, बहुत सारे मैचेस हुए, बहुत सारे legend हुए, बट बहुत बहुत ही कम, मतलब हार्डली किसी के लाइफ में ऐसा होगा कि जिन्होंने सब ट्रॉफीज़ आईसीसी की उन्होंने हासिल की होगी। तो ये बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है Mahendra Singh Dhoni के लिए एज अ इंडिविजुअल पर्सन, और ये हमारे लिए भी बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है। इसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी कमेंट करके मुझे बताइए कि आप लोग क्या सोचते हो Mahendra Singh Dhoni के बारे में। और मैं कोशिश कर रहा हूँ, मैंने BCCI के ट्विटर, अपने ट्विटर अकाउंट से BCCI के पेज पर और काफ़ी सारे चार पांच कंटिन्यू ट्वीट किए कि we need your farewell for Mahendra Singh Dhoni <clears throat> इस तरीके से। तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट करके बताइए कि आप लोग क्या सोचते हो Mahendra Singh Dhoni के बारे में, और अगर एक कोशिश अगर की जाए कि हम अगर कुछ अच्छा farewell उनके लिए कर सके या फिर कुछ ऐसा जो हमारे इंडियन cricket टीम को करना, इंडियन cricket काउंसिल को करना चाहिए, तो वो क्या हो सकता है, हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए कि कमेंट करके बताइए, या फिर आप लोगों का कमेंट कहीं ना कहीं कहीं मुझे दूसरे वीडियो के लिए गाइड करेगा कि मैं दूसरा जो अपना वीडियो बनाऊँ इस टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि अब ये टॉपिक पे मेरे को वीडियो बनाना प्लस वो BCCI तक वो Mahendra Singh Dhoni के लिए जो वो farewell का मेरा एक विश है कि मतलब हम नहीं पहुंच पाए, बट ऐसा कुछ हो कि जहाँ पे हम लाखों करोड़ों जो हमारे हमारे फ़ैन हैं Mahendra Singh Dhoni के, वो पहुंच सके और एक अपना मैसेज दे सके उनको, उनको ये फील करा सके कि भले जिस दिन आपने retirement अनाउंस की थी उस रात को तो हम आपके साथ नहीं थे, पर हम आपके साथ हमेशा रहेंगे। और दूसरी चीज़ है कि जिस तरीके से उन्होंने हमारे लाइफ में, मतलब मैं खुद के पर्सनल लाइफ की बात कर रहा हूँ कि जो एक मोटिवेशनल फैक्टर जो उन्होंने क्रिएट किया है, जो उन्होंने एक रास्ता दिखाया है, वो मतलब अनबिलीवेबल है, उसके लिए तो कोई वर्ड्स ही नहीं है कहने के लिए।
मेरे जब से लॉकडाउन हुआ है तब से मेरे मोबाइल के डीपी पे अगर खुद मैं कहूँ तो अगर मैंने अपने खुद को मोटिवेट रखने के लिए इस सिचुएशन से कुछ रखा है तो मैंने खुद ने Mahendra Singh Dhoni की फ़ोटोज़ रखी। जब मैं उनको देखता हूँ तब फील होता है कि यस, जब यहाँ से Dhoni ने शुरू करके वो यहाँ तक पहुँचे, तो इसी तरीके से अगर हम भी अपनी मेहनत और जो भी लगन है अगर किसी पर्टिकुलर चीज़ में या फिर फोकस रखेंगे तो हम भी एक दिन ज़रूर कहीं बड़े मुकाम पे पहुँचेंगे। legend तो नहीं बन पाएंगे बट एक पीसफुल लाइफ तो ज़रूर हम जी सकते हैं। तो thank you so much Dhoni. पर आपने बुरा किया Dhoni, एक तो मौका बनता था यार, एक तो मौका बनता था कि हम आपको लास्ट टाइम देख सके। सेमीफाइनल में जो हमने लास्ट वो कुछ रनों के लिए हम, हम जब हार गए थे, हमने वो जो वर्ल्ड कप का अपना ड्रीम था वो जब हम मिस कर दिए, उसके बाद एक विश थी कि आपको देख सके, बट उसके बाद वो मौका ही नहीं मिला। आईपीएल में देखना एक अलग बात होगी, पर international cricket पे थोड़ा अलग ही था। Thank you so much.